चर्चित उन्नाव रेपकांड के आरोपी कुलदीप सिंग सेंगर दिल्ली रवाना आज 30,000 कोट में CBI ने उन्हें किया पेश चर्चित उन्नाव क्रेप कांड में सीतापुर जिला कारगार में काफी समय से बन विधायक कुलदीप सिंग सेंगर को भारी सुरक्षा के बीच दिल्ली ले जाया गया विधायक की सुरक्षा में 22 पुलिस कर्मियों को लगाया गया है सुमवार को दिल्ली की 30 हजारी कोर्ट में न्यायधीश के समक्ष उन्हें पेश किया गया है सीतापुर्जिला कारगार से पुलिस का स्टडी में दिल्ली जाते समय विधायक कुल्दीप सिंग सेंगर ने अकबार नवीसों के सवालों का जहां जवाब दिया वहीं बचाओ में अपना पाक्षभी रखा लोग बिद्वान हो मैं आप लोगों से भी कहूंगा अपने काम में वो हो गए कमजोर हो गए उन्होंने राजनितिक साजिस की है मैं पूरी तरीके सगयता हूँ पूरी निस्पच जाच होनी चाहिए प्यापब जाच होनी चाहिए इसकी ब्यापब जाच होनी चाहिए दुरगटना है या साजिस इसकी ब्यापब जाच होनी चाहिए और सारे चीजों की जाँच होनी चाहिए और जो अब तक क्या लग रहा है साव राजनेतिक सागी से तो लगता कि आपको मदद करना बहेंगा पड़ा किसी की हम तो मदद करने के लिए पैदा हुए थे मदद करने के लिए पैदा हुए है करीबों की मदद, कमजोर लोगों की मदद समाज के हर वर्ट लोगों की मदद करने का काम कुल्दीव सिंगा ने आज सक किया है और वो काम बरावर करते रहेंगे चाह जाई से करना पड़ें राइवरिली हास्से के लिए क्या कहना चाहेंगे यह तो एक हादसा है, यह साजीजिस कि जहांग CRII उच्छन्षता कर रही है, आप लोग भी उसमें मदद करिए, CRIBI पर पुरा भरोसा है आपको? सब पर भरोसा है, हमको आप पे भी वरोसा है, CRI पर आरोप लगाया है? उसको सिद्धि करना मैं तो चाहता हूँ आप सब के घर परिवार है आप जाइए हमारे गाओं देखिए जाके वहाँ पर मैंने किस तरिके समाज के गरीब कम जो लोगों की मदद देखिए किस की साजिस हो सकती है परिवाराद के टामराद जेल में बिजेपी के नेताओं पर कोई आ रहो बीजेपी के नेताओं पर भारती जलता पाकी का कारिकरता था और मैं जीस दल में रहता हूँ बड़ी इमान्दारी से रहता हूँ पाकी